तो दोस्तों आज की वीडियो में आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास ये छोटी सी dc motor है और ये motor हमारी थ्री वोल्ट से लेके फाइव वोल्टेज पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम करती है और ये ज़्यादातर जो बच्चों के खिलौने होते हैं उसके अंदर यूज की जाती है। इसको काफ़ी सारे लोग टॉय motor भी बोलते हैं। अब ये जो motor है फ्रेंड, आज हम इस motor के साथ में एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। और एक्सपेरिमेंट क्या है कि इस motor को हम ये जो हमारे एलईडी bulb होते हैं ना इस टाइप के, इसके अंदर इस टाइप का ड्राइवर सर्किट लगा होता है, तो इस ड्राइवर सर्किट से हम इसको सप्लाई देके चला के टेस्ट करेंगे कि क्या ये जो ड्राइवर सर्किट है इससे ये motor हमारी चल पाएगी कि नहीं चल पाएगी, क्योंकि dc वोल्ट ये भी देता है और dc वोल्टेज पे ये भी काम करती है। लेकिन इसके अंदर जो dc वोल्ट आती है वो लगभग हमारी 110 115 के आसपास आती है। तो यहाँ पे हम देखेंगे क्या ये तीन से पाँच वोल्टेज पे चलने वाली dc motor हमारी 110 या 115 dc वोल्टेज पे काम करेगी कि नहीं करेगी, या motor ख़राब हो जाएगी, क्या होगा वो हम आज की वीडियो के अंदर प्रैक्टिकली जानने वाले हैं। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, सबसे पहले ये मैं आपको थोड़ा सा नज़दीक से दिखा दूं, ये हमारे पास एलईडी bulb का ड्राइवर सर्किट है। तो इसकी ये जो रेड और ब्लैक कलर की वायर आप देख रहे हो, ये हमारी आउटपुट वायर है और ये जो हमारी इनपुट वायर है ना, उसकी वायर हमारी यहाँ पे जोड़नी है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये देखिए ये वाली मैं वायर ले रहा हूँ जिसके अंदर प्लग पहले से लगा हुआ है ताकि सारी चीज़ें चेक करने में हमें आसानी हो। तो हम क्या करते हैं, देखिए एक वायर को तो हम यहाँ पे जोड़ेंगे, ये देखिए एक वायर को तो हम इस पॉइंट पे जोड़ रहे हैं, ये देखिए एक वायर को मैंने यहाँ पे जोड़ दिया और इसी तरीके से ये जो दूसरी वायर है इसको हम दूसरे पॉइंट पे जोड़ देंगे, जहाँ पे मैंने अभी आपको बताया ना वहीं पे मैं वायर को जोड़ रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने दोनों वायर को जोड़ दिया है। तो ये हमारी जो इनपुट वायर है ये तो हमारी जुड़ चुकी है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले देखिए मैं आपको सप्लाई देके ना इस ड्राइवर सर्किट की आउटपुट वोल्टेज दिखा देता हूँ कि कितनी वोल्टेज फिलहाल इसके अंदर मिल रही है। अब इसे चेक करने के लिए देखिए फ्रेंड, ये मेरा एक्सटेंशन बोर्ड है और इसके अंदर हम इसे लगाएंगे। ये मैंने लगा दिया और उसके बाद यहाँ पे स्विच को ऑन कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी वोल्टेज चेक करने के लिए हमें मल्टीमीटर लेना पड़ेगा। ये है मेरा मल्टीमीटर और मल्टीमीटर को हम क्या करेंगे, dc 200 वोल्टेज पे सेट करेंगे, क्योंकि ये चीज़ मैंने आपको कई वीडियो के अंदर बताई है कि जब भी आप किसी भी एलईडी bulb का ड्राइवर सर्किट की वोल्टेज चेक करते हो तो मल्टीमीटर को आपको हमेशा 220 वोल्टेज पे सेट करना है। तो ये मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है। अब चलिए देख लेते हैं कि ये जो ड्राइवर सर्किट है आउटपुट में कितने वोल्ट दे रहा है, ये काम भी कर रहा है कि नहीं दे कर रहा, ये सारी चीज़ें हमें क्लियर हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए ब्लैक वाली वायर पे हम ब्लैक प्रोब को रखेंगे, रेड को रेड पे रखेंगे। तो आप मल्टीमीटर की स्क्रीन पे देख सकते हो कि यहाँ पे जो वोल्टेज मिल रही है वो हमें लगभग 113, 114, 115, 116 के आसपास ऐसे वोल्टेज मिल रही है। तो इसका मतलब क्या है कि भाई ड्राइवर सर्किट हमारा काम कर रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अब चलिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारी motor है ना इसको हम चला के देखते हैं, इससे जोड़ के देखते हैं। इससे पहले हम अपनी motor को ना बैटरी से टेस्ट कर लेते हैं। तो ये मेरा टेस्टिंग डिवाइस है, इससे हम एक बार चला के देख लेते हैं motor हमारी काम कर भी रही है कि नहीं कर रही है।
तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से जब मैं इसको चला रहा हूँ तो ये motor हमारी घूम रही है, आपको हल्की आवाज़ भी वीडियो में सुनाई दे रही होगी, ठीक है। तो motor हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ से स्विच को बंद कर देते हैं। यहाँ से मैं एक बार प्लग को ही निकाल लेता हूँ, ये मैंने निकाल दिया। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, वायर को जोड़ लेते हैं। ये जो वायर है ना, इसकी वायर को हम जोड़ेंगे। ये देखिए, एक वायर को तो हम इस वाले पॉइंट पे जोड़ेंगे, ये एक वायर को मैंने जोड़ दिया और दूसरी वायर को हम इसके दूसरे पॉइंट पे जोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से दूसरे पॉइंट पे मैंने जोड़ दिया है। तो यहाँ पे भाई मैंने इसके कनेक्शन कर दिए हैं। अब मुझे कोई आइडिया नहीं है कि जब अब मैं इसको सप्लाई दूंगा तो ये motor हमारी जल जाएगी, ख़राब हो जाएगी, आग लग जाएगी या फिर ये ड्राइवर सर्किट ख़राब हो जाएगा, क्या होगा मुझे कोई भी आइडिया नहीं है। और, और ये एक्सपेरिमेंट मैं अपने एक सब्सक्राइबर के कहने पे कर रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे बार-बार ये बोला कि सर आप ये dc motor को led bulb के ड्राइवर सर्किट से सप्लाई दे के चला के दिखाएं, वो काम करेगी कि नहीं करेगी। तो इसलिए मैं आज ये प्रैक्टिकल करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे अब हम क्या करते हैं, ये देखिए इस प्लग को यहाँ पे लगा रहा हूँ और मुझे भी सही में यार डर ही लग रहा है कहीं कोई अनहोनी ना हो जाए, यानी आग उग ना लग जाए यार, मेरा वैसे ही रेंट का स्टूडियो है। तो यहाँ पे देखिए हम स्विच को ऑन करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने स्विच को ऑन कर दिया है और यहाँ पे भाई कुछ भी नहीं हुआ, ना तो motor चल रही है ना ड्राइवर सर्किट के अंदर कुछ लग रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि भाई यहाँ पे हम led bulb के ड्राइवर सर्किट से इस टाइप की motor को नहीं चला सकते। एक बार मैं टेस्टर से ना यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेता हूँ कि यहाँ पे हमारा करंट आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप टेस्टर में देख सकते हो लाइट हमारी आ रही है, इसका मतलब भाई यहाँ तक तो सप्लाई आ रही है। और motor के इस पॉइंट पे देख लेते हैं कि कितनी वोल्टेज आ रही है, ये चीज़ भी हम साथ के साथ चेक कर लेते हैं दोबारा से। मल्टीमीटर देखिए हमारा dc 200 वोल्टेज पे ही है। यहाँ पे वोल्टेज देखते हैं कि आ भी रही है कि नहीं आ रही है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, वोल्टेज यहाँ पे जीरो जीरो शो कर रहा है। अब ये किस वजह से कर रहा है मुझे भी नहीं पता यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रही, जबकि यहाँ पे हमारा पूरा वोल्टेज आ रहा है। तो हम क्या करते हैं, एक बार इसके अंदर थोड़ा सा अब हमें और एक्सपेरिमेंट कर ही रहे हैं तो ढंग से कर लें। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक बार को हटा देते हैं। यहाँ से मैं लाइट को बंद कर देता हूँ एक बार। ये देखिए यहाँ से मैंने स्विच को बंद करा है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक बार दोबारा से ऑन करता हूँ और यहाँ पे देखते हैं कि वोल्टेज अब आ रही है कि नहीं आ रही। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे वोल्टेज आ रही कि नहीं आ रही। तो यहाँ पे अब वोल्टेज आ रही है, लेकिन जब इसको हम इसके साथ में जोड़ते हैं, ये देखिए यहाँ पे जब इसके साथ में हम जोड़ रहे हैं तो इसके अंदर सिर्फ स्पार्किंग हो रही है, लेकिन ये motor हमारी काम नहीं कर रही है। तो इससे ये चीज़ क्लियर होगी फ्रेंड कि हम किसी भी led bulb के ड्राइवर सर्किट से इस टाइप की dc motor को नहीं चला सकते। तो ये चीज़ मैंने आपको बतानी थी, वो मैंने आपको बता दिया है और उन भाइयों को भी जवाब मिल गया होगा जो कि सोच रहे थे ऐसा करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।